ओके अलो फ्रेंड किसे हो आप से में विशी और आप देख रहें बहूंटु इन्वेस्ट यूट्यूब चैनल इस वीडियो में देखने वाले नेक्स्ट विक के लिए कौन से छे स्टोक होंगे जो आपको स्विंग टेडिंग में हेल्पुल हो सकते तो दोस्तों अभे दिक में जो हमारा पहला स्टोक है वो है कमिंस इंडिया अभी इसको मैंने क्यों लिया तो नॉर्मली यह हाल फिलाल क्या है कि वन अवर्स के चार्ट पर यह कंसोलिडेट करता हुआ आपको दीख रहा है तो इसलिए मैंने इसको पिक किया है और अगर यह चार्ट इदर से यह न बारे में बात कर लेते हैं तो जो हमारा दूसरा श्टोक है वो है गेल अभी आप गेल को देख रहे हो तो यह कितने टाइम से क्या है कि एक रेंज में रेक्टेंगल रेंज में फसा हुआ गहा है और आप अगर इदर से देखोगे तो आपको इदर ट्रीपल टोप भी रहा हूँ इसलिए मैं क्या कि only अपना sorting view इसमें रख रहा हूँ अगर मेरे को यह red line के नीचे proper breakout इसका मिल जाता है तब मैं इसमें sort के लिए जा सकता हूँ तो जो हमारा दूसरा stock था वो है support line पर यह support ले रहा है तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिन में मतलब Monday या उसके बाद यह support line है उसको break करके नीचे आजाए मैं इसमें sort की और देख रहा हूँ अगर ऐसा कुछ होता है अगर यह line को यह break करके नीचे की और आता है तब मैं इसमें sort की और जाऊंगा लेकिन वो break out proper होना चाहिए तो इसलिए हमें इसको लेके गया हूँ क्योंकि इसमें triangle बना हुआ है तो इसके बाद का जो हमारा stock है वो कौन सा है वो देख लेते इसके बाद का जो हमारा stock है वो है ambuja cement अभी आप ambuja cement को देखिए इसमें एक wage type pattern बना रखिए तो यह क्या है कि normally एक upside ज देखने को मिल गई तब में इसमें sort की ओर जाओंगा तो आप भी अपनी analysis कीजिए इसको आपके sorting की ओर लेके जा सकते हो लेकिन जो है आपको proper पता होना चाहिए कहां आप entry ले रहे हो कहां आपका stop low से कहां आपके target से in simple में कहना यह चाहता हो कि आप भी पहले अपनी analysis देख लेते इसके बाद के जो हमारा stock है वह संटीवी अभी आप संटीव को देखिए ना तो यह इतनी ज्यादा up moment दे रहा था ना इतनी ज्यादा down moment दे रहे था पिछले दिन इसने क्या कि एक upside moment दिया और फीर से इधर एक ingleping बना दिया और उसका बाद एक correction देखने को मि और आप देख रहे हो कि यह line आपकी support की तरह work करे थी एक बार इधर support लिया इधर support लिया एक दो तीन बार इधर support लिया तो इसी line के नीचे अगर यह proper तरीके से चला जाता है तब मैं इसमें sort के ओर देखूंगा और इसको जब आप one day पे shift करते हो तब आपको इसमें क्या देखने को मिला है, shooting star देखने को मिला है, so इसलिए मैं इसको थोड़ा ज्यादा prefer करूंगा sort करने का, अगर यह मेरे को red line जो 372 का level है, उसका proper तरीके से breakout हो जाता है, तब मैं इसमें sort की ओर देखूंगा, so जो हमारा sun tv है, वो mostly मैं sort की ओर देखूंगा, अभी जो हमारा आक sector के stroke, consistency कर रहे है, so इसके लिए मैं इसको लेके जा रहा हूँ, क्योंकि यह पहले तो all time high के ऊपर है आप, और दूसरा कि यह अभी triangle भी बन चुका है, जो आपका ascending triangle हम बोलते हैं, अगर यह stock आपको यह triangle का proper तरीके से upset breakout देखता है, तब आप इसमें buying set जा सकते हो, लेकिन देखना पड़ेगा कि market की situation केसी है, proper तरीके से breakout हुआ है या नहीं, तो अगर मेरे को proper तरीके से upset breakout मिल जाता है, तब मैं इसमें buying की और देखूंगा, so buyocon जो हमारा last stock था, वो buy के लिए था, तो यह थे 6 stock जो next week में आप swing trading के लिए लेके जा सकते हो, लेकिन उससे पहले आ पाद में ही कोई trading कीजिए, तो दोस्त, यह वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगा हो, तो प्लीज आरो like, comment and subscribe कर देना, आप like comment करोगे, तभी तो हमें motivation मिलेगा, और इस video आगे लेके आएंगे, so please like, comment and subscribe कर देना, चलिए मिलते हैं अपने next वीडियो में, तब तक टटा, गुडबाई, जै, इन